हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल चलिए बिना टाइम वेस्ट के हम आज का संडे रिपलाई बॉक्स सो स्टार्ट करते हैं हमारा जो फर्स्ट कमेंट है ये है जैनिफा जी की तरफ से इनका कहना है 31 दिन प्रेगनेंट हो चुका है अभी तक बच्चा नहीं हुआ है तो मादा खरगोश का बच्चे देने का जो टाइम पीरिड होता है वो 28 से 32 दिन का होता है तो अभी है आप एक दिन और वेट करें 32 दिन के होते होते मादा खरगोश बच्चे दे देगी चली बढ़ते हैं अंगले कमेंट की तरफ ये किया है फरहाना नाज ने इनका कहना है नाइस इनफॉर्मेशन में घर में हमारे चार चोटे चोटे रैविट्स हैं लोग बोर रहे हैं रैविट्स रखने से घर में प्रॉब्लम्स आते हैं क्या ये सही है तो ये बिलकुल भी सही नहीं है खरगोश बहुती प्यारे से बहुती क्यूट जानवर होते हैं बलकि खरगोश घर में रखने से कोई नुकसान नहीं बलकि फायदे ही होते हैं खरगोश पालने के क्या-क्या फायदे होते हैं इस तो टॉपिक पर मैं एक्सेप्टेट वीडियो भी बना चुकी हूँ आप वो वीडियो देख सकते हैं हाँ खरगोश पाले से आपको कुछ चोटी मोटी दिकतों का सामना करना पड़ सकता है जैसे खरगोश घर का सामान चबा सकते है खरगोश की साफ सफाई को लेकर आपको प्रॉब्लम आ सकती है खरगोश की बीमारी को लेकर भी आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन जो रियल रैबिट लवर होते हैं वो इन चोटी मोटी प्रॉब्लम्स को बहुत ही आसानी से मैनेज़ कर लेते हैं चली बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ जो किया है सचिन शोट की तरफ से इनका कहना है दीदी मेरी मादा खरगोश ने बाल निकाले हैं पर बच्चे नहीं हुए तो टेंशन विलकुल भी ना ले मादा खरगोश अठाई से बत्तिस दिन में बच्चे दे देती है लेकिन व आपकी मादा खरगोश की प्रेगनेंसी का टाइम पीरेट पूरा हो जाएगा तो बच्चों को जनम दे देगी बढ़ते हैं लेकमेंट की तरफ जो क्या है रीत बर्मा ने इनका कहना है मैं आप प्लीज ये बताईए तेस दिन के बेबी बनी को मिल्क देना जरूरी होता है क्या कुछ और खिलाके नहीं पाल सकते क्या प्लीज बता दीजिये मैं तो तेस दिन के बच्चों को मा का दूद मिलना बहुती ज़्यादा जरूरी होता है कम से कम 45 दिन तक और ज़्यादा से ज़्यादा साट दिन तक बच्चों को मा का दूद मिलना बहुती ज़्यादा आ जाते है तो साफ सीधे शब्दों में कहें तो बच्चों को मा का दूद मिलना बहुत ही जरूरी है इस एज में बैसे आप तेस दिन के बच्चों को घास देना लिटल अमांट में फल सब्जी देना इस्टार्ट कर सकते हैं बटो अभी पहले से ना खिलाएं पानी देना भ ये मना ही करती हूं लेकिन बहुती छोटा सा एक टुकड़ा बासी रोटी का टुकड़ा आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं इसमें कोई नुकसान नहीं है बट ध्यान रखें बहुत जादा रोटी खरगोश को बिलकुल भी ना खिलाएं इसे खरगोश में लूज मोश खिला सकते हैं तो नट में तो जैसे मौंगफली अखरोट बादाम काजू ये सारे ड्राइफ रूट आ जाते हैं तो ये इस तरीके का फूड अपने खरगोश को बिलकुल भी ना खिलाएं ये फूड खरगोश के लिए बिलकुल भी सेफ नहीं होता है हाँ मौंगफली के आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं इसमें कोई नुकसान नहीं है चली बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ जो किया है गुजरात का माफिया भाई इनका कहना है दीदी प्रेगनेंट खरगोश कितने दिन में गोंसला बनाता है बच्चे देने के लिए तो मादा खरगो ठीक उसी दिन भी नेश्टिंग करती है जिस दिन बच्चों को जनम देती है और कुछ उमादा खरगोश तो बिना नेश्टिंग के ही बच्चों को जनम दे देती हैं तो इससों बात को लेकर आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें अपनी प्रेगनेंट फीमेर रैबिट का अच्छे से दिहां रखें उसकी डाट को अच्छे से मेंटें रखें जब उसका टाइम हो जाएगा वो बच्चों को जनम दे देगी अगला कमेंट है वतूल शेक की तरफ से इनका कहना है कौन से प्लांट से रैविटो मर जाते हैं प्लीज मुझे बताएं क्योंकि मेरे घ प्लांट लकी वैंबो रवर प्लांट जेजे प्लांट एरो हैड प्लांट एंड केलेडियम और ऐलो वीरा यही सारे प्लांट जो मैंने आपको स्क्रीन पर दिखा यह सारे खरगोश के लिए डेंजरिस प्लांट होते हैं अगर आपके घर में यह सारे प्लांट हैं या इन तो ये मुम्किन नहीं है एक खरगोश कभी भी बच्चे नहीं दे सकता खरगोश बच्चे लेने के लिए आपको मेल फीमेर रैबिट की जरूरत पढ़ेगी चली बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ जो क्या है वंश क्रियेशन ने इनका कहना है हमारा नर खरगोश मर गया है पर हमें मादा खरगोश से बच्चे चाहिए तो क्या करें तो वैसे तो नर खरगोश के बना मादा खरगोश बच्चे नहीं दे सकती लेकिन एक तरीका है अगर आप अपनी मादा खरगोश से बच्चे लेना चाहते हैं तो आप ये काम करें, आपो अपने आसपास किसी भी पैर्ड शोप पर चले जाएं, बहां कोई नर्खरगोश जरूर होगा, पैर्ड शोप के ऑनर से बात करके अपनी मादा खरगोश को कुछ हो देर के लिए नर्खरगोश के केज में छोड़ दें, इससे क्या होगा कि दोनो जो किया है, खुशी कोईरी ने इनका कहना है, दीदी मेरे पास दो फिमेल्स रैबिट है, पर मेरा एक रैबिट दो दिन से कपड़े खीच रहा है, और अलमारी के नीचे ले जा रहा है, ऐसा क्यों, तो ये जो है ये फिमेल्स रैबिट की फॉल्स प्रेग्नेंसी है, इसम मादा खरगोश को फॉल्स प्रेग्नेंसी होती है, तो वो सेम वही हरकते करती है, जो एक प्रेग्नेंट फिमेल्स रैबिट करती है, फॉल्स प्रेग्नेंसी क्या है, इस टॉपिक पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुकी हूँ, आप वो वीडियो देख सकते हैं, आपक कुछ भी नहीं है इनसान हो या जानवर उसे पानी पीने के लिए किसी की पर्मीशन की जरूरत नहीं होती है पानी की नीड हर जानदार चीज को होती है खरगोश को पानी आप बिना किसी पर्मीशन के पिला सकते हैं क्योंकि खरगोश भी पानी पीते हैं अगर आपका खरगो को पानी पिलाने के क्या क्या तरीके हैं उन्हें फॉलो करें आपको यूटूब पर गूगल पर बहुत सारे वीडियो बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी आप वो ये जानकारी यूटूब या गूगल से ले सकते हैं तो फ्रेंड्स तो आज के संडे रिपलाई बॉक्स में बस इतना ही मिलते हैं अगले संडे रप्लाई बॉक्स में